एक बड़ी पुरानी कहावत है, कहते हैं आग का कीड़ा आग में राजी, ढाक का कीड़ा ढाक में राजी। जो जिस तरीके से पलता है बढ़ता है उसे वही चीज़ समझ में आती है, उसके बाद कुछ भी समझ में नहीं आता है। ऐसा ही कुछ ब्रिटिश मीडिया के साथ हो रहा है। दुनिया खुश है चंद्रयान 3 से, लेकिन ब्रिटिश मीडिया को बड़ी नाखुशी है, जलन है। आखिर ब्रिटिश मीडिया जल क्यों रहा है, जानेंगे किसने क्या कहा और कैसे बहुत भारी पड़ गया है। तो वहीं दूसरी तरफ अभी तो लगता है जैसे कि जले पे नमक छिड़क दिया है। एक ऐसा ऐलान कर दिया है ISRO ने, जिस ऐलान के बाद इन्हें तो बरनोल भी काम नहीं आने वाला है। जानेंगे क्या किया है ISRO ने। जियोपॉलिटिक्स में धमाल मचा हुआ है, आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। 200 साल हमारे ऊपर राज किया, हमारे यहाँ के धन संपत्ति को चुरा चुरा कर ले गए। और कितना चुरा कर ले गए, एक दो नहीं, पूरे 45 ट्रिलियन डॉलर। ये आंकड़े हैं। मतलब भारत सोने की चिड़िया थी और उस सोने की चिड़िया का सारा सोना ये लूट लूट कर ले गए। क्यों लूट लूट कर ले गए? इन्होंने उस समय उपनिवेशवाद की होड़ लगा रखी थी। दो देश थे दुनिया में जो ज्यादा से ज्यादा कब्जा करना चाहते थे, एक ब्रिटेन था यानी कि यूके और दूसरा था फ्रांस। ये दोनों अपना आधिपत्य बढ़ाना चाहते थे, ज़्यादा से ज़्यादा देशों को कब्जे में लेते थे, वहाँ लूटते थे। और यूके ने लूट लूट कर सामान जमा किया अपने देश में। अब ब्रिटेन में आप म्यूजियम जाएंगे देखने के लिए ना, ज़्यादातर चीज़ें चोरी की ही है, बहुत ज़्यादा तो उसमें भारत की ही चोरी की हुई चीज़ें मिलेंगी और बाकी जो बचे खुचे हैं जो और सारे देश थे उनकी चोरी की चीज़ मिलेगी। मतलब पक्के वाले थे ये। अब जरा सोचिए, ये भूमिका है यूके की। वैसे आपको बता दें, इस वक्त यूके का हालत बहुत खस्ता है, आर्थिक मंदी छाई हुई है और स्थिति ऐसी है कि यहाँ पर यूके के अपने मूल निवासियों के बजाय कट्टरपंथियों की संख्या ज़्यादा बढ़ रही है। कहने का अर्थ ये है कि यूके आने वाले समय में अस्थिर होगा, इस रास्ते पर भी चल चुका है। न सिर्फ आर्थिक बल्कि उसके राजनीतिक तौर पर भी अस्थिर होने के दिख रहे हैं सारे आसार। अपनी समस्याओं को अपनी फटे को सिए नहीं और दूसरे के फटे में टांग अड़ाए। जरा देखिए, इन्हें खुशी बर्दाश्त नहीं हो रही है और ये क्या कह रहे हैं। एक तो इस बंदे का चेहरा भी सूखा सूखा नजर आ रहा है। चंद्रयान 3 की सफलता में शायद ये बंदा खाना पीना भूल गया हो। कौन है ये जिसकी इतनी ज्यादा चर्चा हो रही है? तो आपको बता दें, ये है पैट्रिक। पैट्रिक बोले तो यूके में एक जीबी न्यूज है जिसके anchor हैं पैट्रिक साहब। इनका क्या कहना है, इनका ज्ञान देखिए। पैट्रिक क्रिस्टी का ये कहना है कि देखो, भारत ने ना मदद के नाम पर बहुत पैसे लिए हैं। 2016 से 2021 तक भारत ने हमसे 2.3 बिलियन पाउंड ले लिया है। तो ऐसा करना चाहिए, ये पैसे लेकर भारत चंद्रमा के अंधेरे वाले हिस्से में रॉकेट भेज रहा है और सोचिए अपनी गरीबी को भूलकर ये ऐसा कर रहा है। अजीब सी बात है। सिर्फ दो दशमलव, पहली बात दो दशमलव तीन बिलियन पाउंड से क्या पूरा भारत चल रहा है? और दूसरी बड़ी बात कि उसने ये कह दिया कि इसे लौटा देना चाहिए। 45 ट्रिलियन डॉलर तुम लेके जो गए हो उसमें से ये पैसे काट लो और हमें वापस कर दो। मतलब ऐसा लगता है जैसे कि ब्रिटेन के ये जो मीडिया है ना, खुद ही अपनी बेइज्जती कराने को तुले हुए हैं। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ भारतीय इनकी बेइज्जती कर रहे हैं, बल्कि हंगरी के डेटा जर्नलिस्ट हैं नॉर्बर्ट एलाइक, इन्होंने भी ट्वीट करके लिखा कि ब्रिटेन ऐसी बातें करके दुनिया में अपना मजाक खुद उड़वा रहा है। उन्होंने ये याद दिलाया कि भारत ने यूके से सहायता को ये कहते हुए अस्वीकार कर दिया था कि इसके लिए वो कुछ नहीं है, मूंगफली के दाने के बराबर है। वैसे आपको बता दें, ये वही ब्रिटेन है, इसी ब्रिटेन की वजह से बंगाल में आया था अकाल और भारत में लाखों लोगों की जान ले ली थी। बहुत सारी समस्याएं भारत में जो पैदा हुई है वो सिर्फ और सिर्फ ब्रिटेन की वजह से हुई है। फूट डालो और राज करो, लूटते चले जाओ, अपनी मनमानी करो, ये सब कुछ सिद्धांत उनका ही रहा है। खैर, ऐसा है कि भारत इस वक्त ऐसे मोड में चल रहा है ना कि जले पे कैसे नमक छिड़का जाए, और छिड़का ही ना जाए, कोशिश हो रही है कि नमक की बोरी ही डाल दी जाए, क्योंकि इस वक्त क्रिस्टी को कुछ ऐसा ही लगेगा। ISRO ने एक और बड़ा ऐलान कर दिया है, चंद्रयान 3 वहां पहुंच चुका है, रोवर अब चंद्रमा पर घूम रहा है और चंद्रमा पर घूमते हुए रोवर को कई सारी चीजें भी मिली है। वीडियो में बात करेंगे कि आखिर कौन-कौन सी चीजें मिल गई है रोवर को। चंद्रयान 3 की सफलता के बाद भारतीय वैज्ञानिकों का मनोबल कितना ऊंचा है, इसका अंदाजा आप मनोबल कितना ऊंचा है इसका अंदाजा आप इससे लगा सकते हैं। ये जो तस्वीर दिख रही है, इस तस्वीर में जरा देखिए किसका कितना खर्चा हुआ है। मून के मिशन में भारत के चंद्रयान 3 में भारत ने खर्चा किया 615 करोड़ रुपए और लूना 25 जो कि वहां जाकर डूम हो गया, वहां पे खर्चा हुआ 1650 करोड़ रुपए। और चाइना के चैंग 3 यहाँ पर 2476 करोड़ रुपए रुपए में ये आंकड़े हैं ताकि कंपेयर करना आसान हो। nasa का अपोलो सत्रह हजार दो सौ उनचास करोड़ रुपए। अब इसमें सबसे कम किसका है? भारत का है। और ये क्या दिखा रहा है? ये ये दिखा रहा है कि देखो हम कम खर्चे में भी हमारे वैज्ञानिक कितने ज़्यादा स्किल्ड हैं कि उन्होंने चंद्रयान 3 बना दिया और ये मिशन सफल हो गया। लेकिन इस मनोबल बढ़े हुए ISRO ने जो ऐलान किया है वो है जलाने वाली बात। लेकिन हाँ, ऐलान भी जलाने वाली बात है और मिशन भी कुछ जलती हुई मिशन है। ये मिशन है सूरज का मिशन, आदित्य एल वन। अब आदित्य एल वन इतना क्या खास है? मतलब हमने चांद पे भेजा तो अब हम सूरज की तरफ बढ़ रहे हैं, बस इतनी सी बात नहीं है। सिर्फ हम चांद और सूरज पर नहीं बढ़ रहे हैं। सूरज के लिए जो हमारा मिशन है, 2 सितंबर को ये मिशन लॉन्च हो रहा है। पहले हमारा ये प्रोग्राम था कि 700 से 800 किलोमीटर तक में ही हम रुक जाएंगे। ये सूरज देख रहे हैं आप, सूरज की कक्षा में कुछ पॉइंट्स हैं जहां आपका सैटेलाइट सुरक्षित रह सकता है। L one, L two, L three, L four, L five. L one जो है ये सूरज से कुछ ज़्यादा ही नज़दीक है। पहले हमारी प्लानिंग कुछ और थी, लेकिन इस वक्त ISRO इस तरीके से कॉन्फिडेंट है कि ISRO अब ये प्लान कर रहा है कि एल वन में हम स्थापित करेंगे अपने सैटेलाइट को, और ये सूरज के काफ़ी पास होगा ताकि हमें बहुत सारी जानकारियाँ मिलेंगी सूरज के बारे में। ये एक और बहुत बड़ा कदम है, ऐतिहासिक कदम है। लेकिन हाँ, ये जो इस तरीके के लोग हैं जो विदेशों में भी हैं और कुछ बहुत कुछ हमारे अपने देश के अंदर भी हैं, उन लोगों के लिए ये तो जलन के मारे खाक होने वाली बात है। बस अभी तो शुरुआत है, सूरज के बाद गगनयान का भी नंबर है और इसके अलावे कई और प्रोजेक्ट हैं जिस पर ISRO जल्द ही कुछ बड़ा ऐलान कर सकता है। खैर, इन सब मामले में आपकी क्या राय है कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।